जितनी दमकियां दी थी जितनी पाबंदियां लगाई थी जो भैपैदा करने की कोशिश की थी अर्याने की जनता ने धज्जियां उड़ा दी उनकी अभी हम करनाल में हैं करनाल की नियू और अजमंडी इसे कहा जाता इस इलाके को और जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि यहां पर किसानों ने आज कॉल दी थी कि वह यहां पर आएंगे और कमिशनरेट को फुरा गेजने का हुदा जो फुरा प्रान था उसकी बात अनों आज अगर तैयारी के लिहाज से देखें और अगर मैं आपको पताना चाहूं तो यहां पर तमाम पुलिस वोड़ जो है पूरे जिलेखा और आसपास के जिलों से जो है वो मंगाई गई है ताकि यहां पर कोई जो कानून विवस्था की स्थिति है उसको जो है नेंतरन में रखा जा सके किसान नो ने भी अपनी जो है भरपूर तैयारी की है आज की जब तक उनकी जो मांगे हैं वो नहीं मानी जाती तब तक वो जो है यह कमिशनरेट का घिराफ जारी रखेंगे आगे क्या डेवलोप्मेंट होती है उसके लिए हम आपको आपको जो है बताते है आज से नो बिनने 15 दिन शिंग बोर्डर पर अत्याचार के गए उसके बाद 28 करनाल में हम इर्टिंग हो थी पंचायच के लिए खट्र साब खुद आ रहे थे हम कि तोल पलाजा वे हमारे पर लाठी चार्ज हुए है आज भी हमारे पांट टाक्या हुए हैं हम कुछ निग अब लाठी चार्ज किया गया दिसमें दरजुनों हमारे किसान भाईयों को रम भीर चोटे आई और हमारे एक साथी शुषील जो है साथी शुषील काजल जो शहीद भी हुआ डूटी मजिस्ट्रेट को प्रमुकदमादर जो शहीद साथी के परिवार को मौज़ा मिले जाहिद साथी परिवार उक्ते से सदस्यों को नोखरी मिले अचंप के लिए जो है आज यहां पर बड़ी संख्या में किसान इकठा हुए है कोड़े समी दान में लिखा है कोई लिखी तोड़र नहीं था उसके पास मोखी कोड़र वो बोल राकिसानों के सिर्फ और दो लाठी मारो क्यों वही रोड़ पे हम कौण सा किसी का सिर्फ और रहे हैं हम किसी को डंडा तो डिना मार रहे हैं लेकिन सरकार ने जो किया ये पुछा दर्जों थी 302 ये मारी मांगा किसान मोर्चे के और जो हमारे सहीन साथ हैं काजल जी उनके लिए मुआवजा एक परिवार की सदस्कर नोक्रे और उसके एस्जे में खिलाब के इस दर्ज ये मांगा मारी मोर्चे की हाज खट्र साब को सही पुछो ना तो राजनी या क्या नहीं करना है जैसा कि सब को पता है कल जो पर साशन यहां पर किसानों को रोकने के लिए प्रबंद कर रही थी इंटरनेट से वाई बंद कर दी थी दारेक्ट्स लगा दी थी पुलीस लगा दिये बैरिगेट लगा दिये लेकिन तमाम जो अथकंडे वह आज फैल हो हैं और लाखों की संख्या में किसान अनाज मंडी के अंदर करनार में पहुंचे हैं कि जल्दी से जल्दिया तो उसके उपर मुकदमा दर्ज किया जाए वरना जो हमारा वहां था कि डिसी का रहले का घेराओ किया जाए हमारी 11 मेंबरी कमेटी खटर गे कुटनेट के आने के लिए यह आई थी और बात करने के लिए गई है अगर मान गई तो ठीक है नहीं है करना जो करन भूमी है जो पवित्तर धर्ति है हम यहां पर बार-बार आते रहेंगे इतने माननेंगे नहीं हम वो तिन बारी कल कीती, तिन बारी सड़ा डी सी दे एस भी, वो दो में जणेयों दी भकानित कर दे रहें, जिनों असी सारे ने बार बार लोकिया डोकिया रेजेक्ट कीता, तो फेर असी उनु कहके आ गए, तो ठीक है असी अपने प्रोग्राम ते पके हैं द्रिणा, असी उ माला, असी फैसला कीता है, जिस तरह सान पहला एनार केता हुए है, वही, असी क टीसीदी सेक्लेmms कर 75 केहर ने, असी फैसला कीता है, वही यहस wall सी महर्ज करागे, डीसीदी सैक्लिए about ли Barbie men, कि उधा जाके और रहो करागे हुआ आप frag देखना है कितना नुक्सान करना है ऌत किसान ठान चुके है और जब तो यही काम करते थे और आज भी यही काम करते थे और आज भी यही काम करते हैं इस तो आरास का कुंडा है जो रोटी पकाता है हम ऐसे थोड़े हैं उनीस सथ में और यहीं रोटियां पका रहे हैं और हम किसानों के साथ तैदिल से यह निग भी हम ग्रैनी हैं, रसोई में ही रोटियां पका रहे हैं, हम तैदिल से किसानों के साथ तन्मंदन से, और हम आग्ये खड़े हैं किसानों के हम पिछे नहीं अटेंगे, और इनको तो वापिस लेना पड़ेगा सरकार ने, एक साल ब हम एक सोच्वाली दारा को भी तोड़ देंगे जाय हमारे उपर लट वरसे गोड़ियां वरसे हम अमारे भाई सईद काजल को जो सईद हुआ है उसको न्याइद लिवा करी दम लेंगे ऐसे मानने वाले नहीं है हम